ये अच्छी हालत महसूस करना बड़े सौभाग्य की बात है। सभी लोग कहीं ना कहीं कुछ न कुछ तरीके के अनुभव तो करते हैं, लेकिन ये हार्टफुलनेस सहज मार्ग के सिस्टम का जो ध्यान है, एक खास चीज जो है जो सबके लिए है कि ध्यान के दौरान कई लोग को बहुत विचार आते हैं, कई लोग को नहीं आते हैं, वो इमैटीरियल, पर इसका जो एंड होता है, ध्यान के बाद की जो हालत होती है, हमेशा एकदम लाइटनेस हम महसूस करते हैं, एक तरह का हल्कापन महसूस करते हैं, एक तरह की शांति महसूस करते हैं। हर सिटिंग में ये अनुभव सबको रहेगा, गारंटीड है इसे। तो आज ही नहीं, आप कई लोग नए हुए हैं यहाँ पे, तो उसको सिस्टमेटिकली अपने जीवन में इसको अपनाइए एंड देखिए कैसे कैसे हमारे जीवन में परिवर्तन आते हैं। ध्यान के साथ साथ एक स्पेशल प्रोसेस भी है सफाई का, वो भी कॉम्प्लीमेंट्री है। ध्यान करें लेकिन सफाई नहीं करें तो प्रोग्रेस इतना अच्छा नहीं होता है। हम दोनों करते हैं, सुबह ध्यान करते हैं, शाम को सफाई करते हैं। जो दिन में अच्छे बुरे काम हो जाते हैं उसका मन पे असर तो पड़ता है, मन पे असर पड़ेगा तो चेतना पे पड़ेगा, चेतना पे पड़ेगा तो आत्मा पे पड़ेगा, तो उसको निकाल देना है। और रात फाइनली सोने से पहले एक बार ईश्वर के सान्निध्य में उनको प्रार्थना कर देते हैं और प्रार्थनामयी होके सो जाते हैं। इसमें एक सिर्फ ख्याल रखना है कि मेरे हृदय में ईश्वरीय प्रकाश है, उसके बारे में आगे सोचना नहीं है, क्योंकि जब भी हम विचार करते हैं कैसा होगा वो प्रकाश, ईश्वर का प्रकाश कैसा होगा, सिर्फ इतना ही सोच के चलना है। जैसे हम मैथमेटिक्स में एक हाइपोथेसिस लेते हैं ना कि दिस प्लस दिस और this multiplied by this is this और नॉट दिस, तो उसके बाद हम प्रूव करते हैं या डिस्प्रूव करते हैं। तो इसी तरह का हम एक हाइपोथेटिकल आइडिया रखते हैं कि हमारे हृदय में ईश्वरीय प्रकाश है। यदि है तो कैसा है वो देखने का नहीं है, उनकी अनुभूति करने की है। विचार आए तो आने दो, इसके साथ लड़ो मत। यदि कोशिश करेंगे उनसे लड़ने की तो वो और जोश पकड़ेंगे। तो सिर्फ हल्का सा ख्याल करो कि हृदय में ईश्वरीय प्रकाश मौजूद है, उसमें ज़्यादा जोर मत लगाओ। और कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है, बहुत सोच आ जाती है। जब हम स्टूडेंट्स थे तभी मैंने शुरू किया था ये ध्यान करने का सहज मार्ग पद्धति से। तो यंगस्टर्स थे, दोस्तों के साथ कभी-कभी मूवीज़ में चले जाते हैं, कोई गलत नहीं है मूवी जाना है, लेकिन कई-कई बार तो बहुत हो जाता है, दो से you know तीन से छः और छः से नौ, दो सौ हो जाते हैं फिर कभी-कभी। और नौ बजे के बाद हम हमारे प्रिसेप्टर के पास चले जाते सिटिंग्स के लिए। तो मेडिटेशन के दरमियान जो मूवी देखी वो चलती ही रहती है। तो हमें भी सोचना है कि कैसी कैसी एक्टिविटीज़ हम ऐसी एक्टिविटीज़ में भाग ले जो हमें बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट नहीं करे। नहीं तो ऐसी मूवीज़ देखो कि जिससे अपने मन भारी न हो जाए अननेसेसरीली। कई लोग तो रोते हैं मूवीज़ में जाके, जैसे रोने के लिए आते हैं ऐसा लगता है आज। और इतना भारी हृदय हो जाता होगा इन लोगों का कि वहाँ दुख हो रहा है तो अपने में भी दुख हो रहा है, वहाँ एक्साइटमेंट है तो यहाँ पे भी एक्साइटमेंट है। Observe as a witness, entertainment है, don't take it very seriously. Likewise सब situation in life I like that, उसी तरह उसको ट्रीट करो। भगवत गीता में क्या बोलते हैं, विटनेस। ऑब्जर्व जो करते हैं और विटनेस जो करते हैं उसमें बड़ा फर्क है। ऑब्जर्व जब करते हैं हम तो पूरी एनर्जी उसमें चली जाती है, इमोशंस भी उसमें आ जाते हैं। विटनेस करते हैं तो उसमें अपनी इनडायरेक्ट एनर्जीज आती है। सपोज हम रोड से जाते हैं, देखते हैं इधर उधर, और कुछ इंसिडेंट्स हम विटनेस करते हैं। विटनेसिंग बाद में हमें अट्रैक्ट करे तो वो ऑब्जर्वेशन बन जाती है।
और यही विचार हमको ध्यान में परेशान करेंगे, जिसकी तरफ हमारी लगाव लग जाती है या घृणा हो जाती है, वही विचार बार बार आएंगे। तो ये जो लाइक्स पसंद, जो पसंद है नापसंद है, उससे परे जाना है ऐसे। और वो धीरे धीरे ध्यान की पद्धति से हम वो हालत पर पहुंच जाते हैं जो अगेन भगवत गीता में बताया है, वैसे रहो कि जैसे कमल पानी में रहता है और पानी के असर उस पर, गंदे पानी के असर उसके पत्तों पे नहीं पड़ती है। कहना समझ में तो आता है, लेकिन कैसे करें, कैसे मन की अवस्था हम बनाए कि जिसकी वजह से ऐसी हालत पैदा हो जाए। और ध्यान से ही होएगा, ध्यान से ही मन रेगुलेट होएगा, और रेगुलेटेड माइंड से ही हम ऐसी हालत पे पहुंच जाएंगे। तो शुरू शुरू में तो आपको विचार डिस्टर्ब करेंगे ही। चौबीस घंटे में आप छः सात या आठ घंटे सोते हो या दस घंटे सोते हो, बाकी के टाइम में आपके मन पे क्या हालत होती है? जहाँ मन जाते हैं वहाँ हम भागने देते हैं उसको, उस पर कुछ तरह की लगाम नहीं रखते हम। और जब हम लगाम लगाने की कोशिश करते हैं ध्यान के दरमियान, वो कैसे मानेगा? हाँ, चौदह पंद्रह घंटे माइंड इधर उधर बंदर की तरह भागता है और सिर्फ आधे घंटे के लिए उसको एक एकता के लिए या एक एकाग्र होने की हम कोशिश करते हैं, तकलीफ तो होएगी ही, लेकिन ध्यान के माध्यम से धीरे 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 वो रेगुलेट हो जाता है। और वो माइंड जब रेगुलेट हो जाता है तो उससे अच्छा कोई अपना फ्रेंड भी नहीं होता है। जब हम माइंड हमारे कंट्रोल में नहीं होता है तो दुश्मन जैसा लगता है, ऐसे ऐसे विचार आते हैं। लेकिन ऐसे ऐसे विचार तो हमेशा आते हैं, लेकिन ध्यान के दरमियान हमारा अटेंशन विचार की ओर जाता है। आवाज बहुत होता है, माइंड में भी आवाज बहुत चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। इतने विचार ध्यान के समय के अलावा इतने आते रहते हैं, लेकिन हम उससे पहचान नहीं पाते। बहुत क्राउडेड लगता है, शांत नहीं लगता। लेकिन जब हम शांत होकर ध्यान में बैठने की कोशिश करते हैं तो वही विचार आते हैं जिसको हम नोटिस करते हैं।
इसलिए ऐसा लगता है कि ध्यान नहीं करते थे तब विचार नहीं आते थे, बट ये गलत बात है। विचार को हम नोटिस करते हैं जब ध्यान में बैठते हैं तब। उसको रेगुलेट करेंगे तो ध्यान के बाद का जो समय भी है उस समय में भी हम अपने विचारों को रेगुलेट कर पाएंगे। <laughs> ये तो रॉन्ग एक्सरसाइज है आपकी, उसकी फिक्र मत करो। आपको अच्छा लगता है, आप में ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, दूसरों को लगे या ना लगे क्या फर्क पड़ता है। लेकिन सही में जब हमारे में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, हमेशा लोग नोटिस तो करेंगे ही। प्राणाहुति तो हमेशा अवेलेबल है।
जी।
जब हम ध्यान करते हैं तो हमारा अटेंशन ईश्वर की ओर जाता है। जब हम कुछ अच्छी किताबें पढ़ते हैं तभी भी ईश्वर की ओर हमारा ध्यान चला जाता है। कुछ अच्छे काम करने जाते हैं प्रेम से, किसी की सेवा करने जाते हैं। अब ये भी लोग चालीस हजार गांवों में गए अपने प्रशिक्षक लोग, वॉलंटियर्स लोग, और वो बोलते हैं कि ऐसा वातावरण पैदा हो गया उन कि जैसे भंडारा होता है बड़े गुरुओं का, जैसे कैसा एटमॉस्फेयर होता है, वो उन्होंने अनु, अनुभव किया। तो एक बात तो खास है, जब भी हमारा अटेंशन ईश्वर की ओर चला जाता है तो ऑटोमेटिक हमारे वो प्राणाहुति तो आएगी ही। ईश्वर का ख्याल करना और ईश्वर का ख्याल करना दो लोगों के बीच में बहुत फर्क होता है। मीरा का याद करना कृष्ण को और हमारे जैसे लोगों को याद, उनकी कृष्ण के बारे में याद करना, उसमें बड़ा फर्क है ना। जो भक्ति से जो याद करते हैं, तड़प से जो याद करते हैं, उनको तो कुछ और ही अनुभूति होएगी।
तो साधना कहो, हमारी तपस्या कहो, तपस्या से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारा, हमारे अंदर भाव कैसा है। भक्ति भाव है, प्रेम है, तड़प है, तो ऑटोमेटिकली ईश्वर आपको ढूंढने, ढूंढते आएंगे। हमें ईश्वर की ओर ढूंढ, उनको ढूंढना नहीं है, वो ढूंढते ढूंढते हमारे पास आएंगे। पवित्र हृदय बनाओ, सब सीधा हो जाएगा। Thank you. ये गीता जब उच्चारित कही गई थी, श्री कृष्ण भगवान ने जब गीत गाए, अर्जुन को बताया कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचनम। उस जमाने में कर्म का कुछ अलग मीनिंग था, उसका अर्थ कुछ अलग था। कृष्ण भगवान इतने बेवकूफ तो नहीं थे। हम गाय का पालन कर रहे हैं या कहीं जा रहे हैं, कहीं खेती कर रहे हैं, कुछ प्राप्त करने के लिए ना, उसमें कुछ गलत नहीं है। मुंबई जाना है, टिकट लेना है, पैसा कमाना है, कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। कर्म फल तो हमारी आंखों के सामने होता है, बाद में हम उस तरह के काम करने लगते हैं जिससे वो कर्म फल परिभूत हुए। लेकिन जब श्री कृष्ण भगवान कर्म के बारे में कहते थे तो कर्म का मीनिंग कुछ और था। ये जो हम जो बात कर रहे हैं इच्छाओं की और जो हम काम करते हैं वो श्रम है। श्रम में फल की आशा तो रहेगी ही। उस जमाने में कर्म का उसका अर्थ था जो भी हम करें ब्रह्म ज्ञान के लिए, ब्रह्म विद्या के लिए, अपने मोक्ष के लिए, ईश्वर की पूजा, ये सब कर्म में आ जाता है। और उसमें आशा, फल की आशा नहीं रख सकते, क्योंकि वहाँ हम अपने को समर्पण करते हैं कि हे ईश्वर, जो भी हो आपको हम समर्पित करते हैं, आपके सानिध्य में है। उस पर फल की इच्छा रखोगे तो ईश्वर का अपमान होता है। इसलिए हम, हम जानते हैं कि सब कुछ ईश्वर जानते हैं, मांगोगे तो बेवकूफ़ी हो जाएगी।
तो इसलिए जो भी हम ब्रह्म विद्या के लिए करते हैं उसको कर्म कहते हैं, उस पे फल की इच्छा नहीं रख सकते। वहाँ ईश्वर की मर्जी जब होएगा दर्शन तब होएगा। श्रम की बात कुछ और है। उस जमाने और आज का जमाना सात हजार साल का फर्क हो गया। वर्ड्स चेंज, मतलब मीनिंग उसका बदलता रहता है। जैसे गे, गे शब्द था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, बड़े खुशी से बोलते थे लोग, I am so gay, I am so happy. आज बोलोगे I am so गे तो मुसीबत पड़ेगी आपको, उसका मतलब ही कुछ और हो गया यहाँ से। तो कर्म का मतलब भी और बदल गया से। नहीं तो ये दो शब्द क्यों होते हैं, कर्म और श्रम, दोनों के मीनिंग अलग है। हर एक के जीवन में ये सिचुएशन तो आती ही है, कई लोगों को बार बार आती है। <laughs> इससे क्या सीखना है, उसको विटनेस करना है एक चीज। दूसरा चीज हमें सिखाई गई है कि जो भी काम करे, इंटरेक्शन हुए, वो एक जैसे इस बहन को मैं कह रहा था कि आपके पास कवच तो है, कवच किस चीज का? यादों का। यादों का, ईश्वर की यादों का पहरा नहीं होता तो आप मुसीबत में फंस जाते हैं। कभी-कभी नाराज हो जाते हैं तो कोई इसमें कुछ गलत भी नहीं है, कोई कारण से तो आप नाराज हुए, बिना कारण तो कोई नाराज नहीं होता है। क्या वजह है उसको ढूंढो कि किस कारण ये नाराजगी पैदा हुई, उसका सॉल्यूशन ढूंढो। फिर भी नाराजगी रहे तो ऑफिस में सिर्फ दो तीन मिनट के लिए जो आपको सफाई का प्रोसेस बताया गया है वो कर दो। As soon as you reach home, घर पहुंचे की तरह ही वो सफाई कर लो ट्वेंटी मिनट्स के लिए, खुद की चेतना एकदम स्फुरित हो जाएगी। तो सफाई बहुत ज़रूरी है, मन की सफाई। उससे सब कुछ जितना भी बैगेज हम कलेक्ट करते हैं, नोइंगली या अननोइंग, जाने अनजाने में जो कुछ भी कलेक्ट होते हैं वो सबकॉन्शियस में चला जाता है।
यदि निकालोगे नहीं तो वो गंदगी हमारे सब सबकॉन्शियस में ही रहेगी। और जब भी हम ध्यान करते हैं तो वो गंदगी सबकॉन्शियस से कॉन्शियस माइंड में आएगी और डिस्टर्ब करेगी। तो cleaning is a very deep yogic science है वो। अपने जो सबकॉन्शियस मन को साफ करना ये Heartfulness का एक रिवॉल्यूशनरी मेथड है, जो कभी भी ऐसी गंदगी अपने सबकॉन्शियस में नहीं जाने देगी। लेकिन हमें हर दिन सफाई तो करनी पड़ेगी।